हेलो बच्चों, जय हिंद। एक बारी वापस से आ गया हूं आप सभी के सामने एक और इन्फॉर्मेशन लेकर के कि भैया अगर आज हम बात करें यूपीपी के बारे में तो आज थोड़ा सा यहाँ पर समझते हैं कि आप लोगों को पता ही है कि इसके पहले वैकेंसी आ चुकी है, एग्जाम भी हो चुका है और इसका रिजल्ट भी आने वाला है, लेकिन उसके बारे में कुछ और भी इंफॉर्मेशन आज आपके सामने शेयर करने वाला हूँ मैं, जहाँ पर कुछ उसके रैंक, पोस्ट और सैलरी वगैरह के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले भैया ये समझ लेते हैं कि यूपीपी का जो उत्तर प्रदेश पुलिस है उसका जो मेन मोटो है वो क्या है, सुरक्षा आपकी, संकल्प हमारा, योर प्रोटेक्शन our please, ठीक है ना। तो खैर ये जैसा मोटो है वैसा काम भी यूपीपी बाखूबी कर रही है भैया। उत्तर प्रदेश की पुलिस बहुत ही मन लगा करके बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक तरीके से जो उन्होंने जो बोल रखा है एक्चुअल अपने मोटो में वही वो करके दिखा भी रहे हैं इस टाइम पर, और आई थिंक इसी चीज़ की ज़रूरत भी थी, ठीक है। चलिए इसके बाद अगर बात करें तो भैया ये जो यूपीपी है इसका गठन कब हुआ, इसकी स्थापना यहाँ पर साफ साफ बताया गया भैया कि इसकी स्थापना हुई थी अठारह में। और ये किस अधिनियम के तहत हुआ था भैया, 1861 अधिनियम के तहत हुआ था। और इसका जो मुख्यालय है वो लखनऊ, गोमती नगर, लखनऊ, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है ना। वैसे कि जब इसका स्थापना हुआ था भैया तो वो यहीं पर प्रयागराज में हुआ था इसका स्थापना, जो कि आज का नाम प्रयागराज है, इसके पहले इलाहाबाद था, ठीक है। तो स्थापना यहाँ पर हुआ था, लेकिन इसका जो मुख्यालय है भैया वो लखनऊ में है। लखनऊ, ये चीज ध्यान रखिएगा कि मुख्यालय जो है वो लखनऊ में है। स्थापना कहाँ पर हुई थी, अगर स्थापना बोले तो भैया स्थापना यहाँ पर ये प्रयागराज में, अभी का प्रयागराज, पहले का जो इलाहाबाद था, यहाँ पर हुआ था, ठीक है। अगर इसके बारे में और बात करें भैया तो यहाँ पर रैंक के बारे में बात करते हैं। हाँ भाई, बहुत बहुत बहुत, मतलब इसके बारे में तो जितना बात करें वो सारी चीज़ें ज़रूरत ही है, मतलब जितना बात करें उतना कम है। उसका एक सिंपल सा रीज़न ये है कि हमको हर एक चीज़ में, क्योंकि कई बारी ऐसा होता है तो सिंबल्स देखते हैं या बैच देखते हैं, उससे हमको कई बारी ये सोच में पड़ जाते हैं कि यार ये क्या होगा, मतलब ये किस पोस्ट का पर्सन होगा, किस पोस्ट में होगा। तो कई बारी ऐसा हो जाता है कि आकलन लगाते हैं कि हाँ इस पोस्ट में होगा, तो भैया इसके लिए कोई ज़रूरत की बात नहीं है। आज मैं हर एक पोस्ट का आपको विद सिंबल बताने वाला हूं कि भैया अगर आप इस पोस्ट में हैं तो आपका कौन सा लोगो होगा, भैया कौन सा सिंबल आपको दे दिया जाएगा। जी आइए देखते हैं भैया जरा। सबसे पहले भैया constable, जो कि सबसे छोटी पोस्ट होती है, और अगर मैं बात करूं भैया constable में तो यहाँ पर आपके पास किसी भी तरीके का कोई भी निशान नहीं होता है, किसी भी तरीके का। लेकिन अगर बात करें वहीं पर हेड constable, तो भैया इसका शॉर्ट फॉर्म एचसी होता है, हेड constable. और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपके शोल्डर में यहाँ पर तीन स्ट्रिप आपको दिखाई देंगी, ठीक है ना।
हाँ, ये प्रमोशन के थ्रू आपको ये बढ़ता हुआ नजर आएगा कि कई बारी आपके पास एक स्ट्रिप, फिर कई बारी आप देखेंगे किसी के पास दो स्ट्रिप लगी होती है और कई बारी आप देखेंगे किसी के पास तीन स्ट्रिप लगी होती है। तो बेसिकली इसमें भी मतलब, अ, constable से हेड constable अगर आप बनते हैं तो इसमें भी इंटरनली प्रमोशन आपको देखने को मिलता है कि सर एक बारी अगर हमने हेड constable बन, बन गया, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सर तीन एक बार हमारे पास जो स्ट्रिप है वो एक बारी में आ जाएंगी, ऐसा नहीं है, एक एक करके आती रहती है। और ये प्रमोशन जो होता है आप सभी को पता है कि भैया एज तो जो डिपेंड करता है करता ही है, क्वालिफिकेशन जो डिपेंड करता है करता ही है, लेकिन कहीं ना कहीं जो आप स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं अपने पूरे के पूरे सर्विंग पीरियड में, तो वो भी आपके लिए यहाँ पर बहुत ही हेल्पफुल होता है। अगर बात करें उसके बाद तो असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो कि एएसआई होता है, भैया अगर कंधे में एक स्टार लगा हुआ है तो आपको समझ जाना है कि ये एएसआई पोस्ट पर है, ठीक है ना। साथ ही साथ अगर हम बात करें कि सब इंस्पेक्टर जिसको आप एसआई बोलते हैं, तो आप देखेंगे भैया कि उनके कंधे में दो स्टार लगे होंगे, है ना। खैर ये बहुत बच्चों का सपना भी होता है और होना भी चाहिए बिल्कुल भैया कि अगर हमारे कंधे में भी स्टार होता तो आज बात ही कुछ और होती, है ना। तो बिल्कुल ये सपना जो आपका है ये पूरा किया जा सकता है और अभी भी I think there नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि भैया अगर ये आपसे चांस मिस हो गया है, एग्जाम अगर आपका सही नहीं बना है, तो कहीं ना कहीं हमारे पास एक और भी मौका आने वाला है, बहुत जल्द वापस से वैकेंसी आने वाली है, जहां पर आपको मैं बता दूं constable की भी आने वाली है और इंस्पेक्टर की भी आने वाली है, दोनों की पोस्ट की अलग-अलग वैकेंसीज आने वाली है। खैर तो यहां पर मैंने बताया आपको कि अगर आपके पास, अगर आप constable हैं तो भैया आपके पास किसी भी तरीके का कोई इंसिग्निया नहीं होगा, कोई भी किसी भी तरीके कोई सिंबल आपके पास नहीं होगा, सिर्फ यूपीपी का लोगो आपके सीने पर लगा हुआ होगा। लेकिन अगर मैं बात करूं सीनियर constable है ना, एससी का, तो भैया मैंने आपको बताया कि सीनियर constable के बाद दो स्टेप होती हैं यहाँ पर, और अगर हेड constable की बात करें भैया तो हेड constable के पास तीन स्टेप होती हैं। ध्यान यहां पर यह रखना है कि कई बार यहां पर स्ट्रिप बस लगा दिया जाता है और कई बार कंधे में स्ट्रिप लगा करके दिया जाता है। लेकिन यूपीपी की बात करें, उत्तर प्रदेश पुलिस की बात करें भैया, तो उत्तर प्रदेश पुलिस में मोस्टली यूज किया जाता है यही, है ना, मोस्टली यही यूज किया जाता है, इसका यूज अभी इस समय यही किया जा रहा है। लेकिन इन दोनों में से किसी का भी यूज कर सकता है जो उस पोस्ट में है, ठीक है ना। आगे जरा देखते हैं, अगर हम बात करें एएसआई की, असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की, तो मैंने बताया भैया सिंगल स्टार होगा, और सब इंस्पेक्टर अगर आप हैं तो भैया आपके पास डबल स्टार होगा। इसका मतलब डबल स्टार वही होगा जिसके पास, अ, यहां पर दो स्टार होंगे। अगर तीन स्टार होना है तो इसका मतलब एपीआई है आप, असिस्टेंट इंस्पेक्टर, है ना। और अगर आप इंस्पेक्टर हैं यानी कि पीआई हैं तो भैया आपके पास यहां पर तीन स्टार होंगे, या फिर आपको यहाँ पर यह भी देखने को मिलेगा कि ये जो स्ट्रिप है, ये बेसिकली ये स्ट्रिप हटा करके और सिंगल स्टार अगर आपके पास लगा दिया जाएगा तो आप इंस्पेक्टर वाली पोस्ट पर पहुँच जाएँगे। तो यहाँ पर कंफ्यूजन कई बार ये होता है कि आप सिर्फ सिंगल स्टार देखते हैं और इसको आप नजरअंदाज कर देते हैं और आप यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो एएसआई है या फिर इंस्पेक्टर है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि अगर ये हटा दिया गया है और सिर्फ एक स्टार लगा दिया गया है, इसका मतलब है कि भैया वो एक इंस्पेक्टर की पोस्ट में है। लेकिन अगर ये भी दिया गया है तो आपको यहाँ पर याद रखना है कि ये एएसआई की पोस्ट में होता है। वैसे एएसआई, एसआई और एपीआई में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि ये स्ट्रिप आपके पास डबल कलर के होंगे, लेकिन जैसे ही आप एपीआई में आते हैं ये सिंगल कलर की हो जाती है उस कंडीशन पर, है ना। तो अगर सिंगल कलर की है और तीन स्टार है इसका मतलब एपीआई है, अगर डुअल कलर के हैं और तीन स्टार है इसका मतलब आप पीआई पोस्ट पर हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं कि आप इंस्पेक्टर हो गए हैं, ठीक है। और इसके बारे में बात करते हैं भैया, और भी बहुत सारी रैंक है, वैसे तो हमारे यूपीपी के बारे में जितना भी बोले उतना कम है। अब जरा देखिएगा एएसपी अगर हम देखते हैं तो एएसपी आपके पास ये भी सिंगल स्टार होल्डेड होता है, लेकिन यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि जो एएसपी होता है प्रोबेबली आपके पास वन ईयर का ही टाइम होता है, वन ईयर मतलब एक साल के लिए ही आपको रखा जाता है, उसके बाद आपको ग्रेजुअली धीरे धीरे प्रमोशन कर दिया जाता है। एक साल से ज़्यादा इसका जो टाइम पीरियड होता है वो अप्रॉक्सीमेटली वन ईयर होता है। वैसे ही उसके बाद अगर एएसपी दिया गया है तो भैया एएसपी के बाद यहाँ पर क्योंकि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होगा, उसके बाद वापस से एएसपी का कई बारी आपके पास एक साल से दो साल अगर आपको उसमें रहना पड़ रहा है उसी पोस्ट पर, तो आपके पास डुअल स्टार हो जाते हैं सेम उसी चीज के लिए, ठीक है ना। उसके बाद अगर आप एएसपी हैं, ऑफिशियली पोस्ट पर आ गए हैं और परमानेंट अगर आपका हो गया कि भैया आप दो साल से ज्यादा आपने टाइम पीरियड उस पर अगर आपने एक्सपेंड कर लिया तो आपके पास यहीं पर तीन स्टार हो जाएँगे, ठीक है ना। और इसके बाद अब आते हैं एडिशनल एसपी पर। जब आप एडिशनल सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होते हैं यूपीपी के अंडर में, तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि वहाँ पर आपको अभी जो अभी तक आपको मिल रहा था कि सर आपके पास स्टार होंगे, वो स्टार हटा करके अभी आपको यहाँ पर एक नया लोगो मिलेगा भैया, और जो कि यहाँ पर आपके पास दिखाई दे रहा होगा अशोक चक्र का सिंबल दिखाई दिया जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद एसपी की बात करें तो भैया ये लोगो, अगर एसएसपी की बात करें तो भैया ये आपके पास, डीआईजी की बात करें तो ये हो जाएगा, आईजीपी की बात करें ये हो जाएगा, एडीजीपी की बात करें ये हो जाएगा, और डीजीपी ये हो जाएगा। कुल मिलाकर के यहाँ से ये पता चला कि सर डीजीपी यानी कि सबसे आखिरी पोस्ट जो होती है या फिर सबसे बड़ी पोस्ट अगर हम बात करें यूपीपी की तो वो होता है भैया डीजीपी, और सबसे छोटी सबसे लोएस्ट रैंक की अगर हम बात करें तो वो क्या होती है भैया, वो होती है constable की। सबसे बड़ी हो गया डीजीपी, सबसे छोटा पोस्ट हो गया वो हो गया constable की। यहां पर ध्यान ये रखना है भैया कि ये जितने पोस्ट यहां पर आपके सामने दिखाई दे रहे हैं, मतलब इंस्पेक्टर तक की जो पोस्ट होती है भैया, ये जो पोस्ट होती हैं ये आपको नॉन कमीशन्ड में रखा जाता है ये सारी पोस्ट को। लेकिन अगर हम बात करें इसके बाद वाली ये सारी पोस्ट आपके सामने जो दिखाया जा रहा है तो ये कमीशन्ड रैंक की पोस्ट होती है। आपको पता है कि दो तरीके की जॉब होती है, एक कमीशन्ड रैंक की जॉब होती है, एक नॉन कमीशन्ड रैंक की, ठीक है ना। तो ये सारी जितने भी पोस्ट होती हैं ये सब कमीशन्ड रैंक की जॉब होती है। लेकिन अगर इसके पहले हमने बताया तो ये जो है आपके पास ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे आपके पास दिए गए हैं नॉन कमीशन के। अब जरा बात करते हैं भैया इसके पेमेंट के बारे में। तो अगर इसके पेमेंट की बात करें तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं UP police clerk and accounting salary, अगर जो क्लर्क है या फिर अकाउंटेंसी देख रहा है उसकी सैलरी के बारे में बात करें तो जो इसके पहले, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर ग्रेड वाइज आपकी सैलरी भी चेंज होती रहती है। अगर हम बात करें सिक्स्थ पे ग्रेड की तो भैया सिक्स्थ पे ग्रेड, सिक्स्थ पे ग्रेड में आपके पास जो पे स्केल था बावन सौ से बीस हजार दो सौ के बीच में पे ग्रेड रखा गया था और इसका पे जो आपके पास ग्रेड पे दिया गया था वो दिया गया था अट्ठाईस सौ रुपए। और साथ ही साथ इनिशियल बेसिक पेमेंट जो आपके पास दिया गया था वो आठ आठ हजार रुपए दिया गया था। मंथली ग्रॉस सैलरी की बात करें भैया तो चालीस से बावन हजार के बीच में आपको मिलता है। कई बार यहाँ पर चेंज भी होता है भैया, अगर आप टाउन में रह रहे हैं तो वहां पर कुछ अलग आपकी पोस्ट होगी, अगर आप सिटी में रह रहे हैं सिटी एरिया में तो वहां पर आपके पास कुछ अलग पोस्ट होगी, है ना। और अलग पोस्ट या, या फिर सेम पोस्ट में भी आपको ये देखने को मिलता है कि जब आप एक जगह से दूसरे जगह पर डिपेंड करता है भैया आप मेट्रो सिटी में रह रहे हैं, नॉन मेट्रो सिटी में रह रहे हैं या फिर आप ग्रामीण एरिया में रह रहे हैं, तो इसके अकॉर्डिंग आपके पास याद रखना है कि ये जो आपका सैलरी है वो चेंज भी होता है। इसलिए मैंने यहाँ पर बताया कि जो आपकी मंथली ग्रॉस सैलरी होती है वो चालीस हजार से बावन हजार तक थी जब आपके पास सिक्स पे ग्रेड। लेकिन अगर हम बात करें सेवेंथ पे ग्रेड की तो यहां पर भी आपको याद रखना है कि सेवेंथ पे ग्रेड में भी आपकी सैलरी 40 से बावन हजार के बीच में रहेगी। लेकिन यहाँ पर कुछ बेसिक चीजें आपको देखने को मिलेंगी कि सर जो इनिशियल बेसिक पे है जो कि यहाँ पर आपके पास आठ हजार था वो यहाँ पर उनतीस हजार दो सौ रुपए बढ़ जाता है, एकदम मतलब फ्लैक्चुएट हो जा रहा है, ठीक है ना। साथ ही साथ यहाँ पर जो पे ग्रेड दिया गया था यहाँ पर अट्ठाईस सौ था, सेम वही रहेगा अभी भी। और जो पे स्केल दिया गया था भैया यहाँ पर बीस हजार दो सौ था, लेकिन यहाँ पर इसको इंक्रीज करके उनतीस हजार दो सौ रुपए कर दिया गया है, ठीक है ना। अगर हम बात करें ऐसे ही यूपीपी constable की सैलरी भैया, तो constable की जो सैलरी होती है वो अप्रॉक्स तीस हजार से चालीस हजार के बीच में होती है। ये सिक्स्थ पे स्केल के अकॉर्डिंग और सेवेंथ पे स्केल के अकॉर्डिंग, दोनों के अकॉर्डिंग मैंने बताया। यहां पर आपको एक चीज यहां पर भी देखने को मिलेगा कि सर जो पे स्केल है वो दोनों का पहले जैसे था वैसे अभी भी है, मतलब कि सिक्स्थ पे ग्रेड में जो आपके पास सैलरी का स्केल था वो चाहे आप क्लर्क हो या फिर आप constable हो, दोनों का सेम रखा गया था। लेकिन जैसे ही यहां पर सेवेंथ पे ग्रेड की बात करते हैं भैया, तो यहां पर क्लर्क और constable में डिफरेंस कर दिया गया है कि क्लर्क की जो सैलरी है वो ज्यादा रखी गई है और जो constable है उसकी सैलरी कम रखी गई है इसके अकॉर्डिंग।
अगर हम बात करें इसके बाद की भैया, तो इसके बाद आपको यहाँ पर यह भी देखने को मिलेगा कि अगर हम डीएसपी की बात करें, कई बार हमारे मन में सवाल आता है कि यार डीएसपी की कितनी सैलरी होती होगी। चलिए आज ये भी क्लियर कर देते हैं। अगर आप यूपीपी में हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस में डीएसपी पोस्ट पर हैं, तो याद रखिएगा उस कंडीशन पर आपकी जो सैलरी होती है वो अठहत्तर हजार से छियानवे हजार के बीच में होगा। अठहत्तर से छियानवे हजार के बीच में। ये सिक्स और सेवेंथ दोनों का मैं कंबाइंड करके बता रहा हूं। और अगर हम बात करें UP Police के एसपी की सैलरी भैया, तो भैया एसपी की सैलरी आपको देखने को मिलेगा कि एक लाख दस हजार से एक लाख पैंतीस हजार के बीच में होगा। यहां पर बार बार कह रहा हूं, यहां पर फ्लैक्चुएट भी होती है सैलरी, वो डिपेंड करता है कि भैया आप किस जगह पर बिलोंग कर रहे हैं, किस जगह पर आपको पोस्टिंग मिली हुई है। तो इसकी वजह से आपको कई बार ऐसा होता है कि भैया अगर आप शहर में रहेंगे तो आपको जो सोचिए अगर आप गांव में रह रहे हैं तो जो आपको रूम लेना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि भैया जहां आप जिस गांव से बिलोंग करते हैं वहीं पर आपको भेजा जाएगा। तो भैया अगर आपकी दूसरी जगह पर पोस्टिंग हुई है, जो कि होनी ही है, बिल्कुल कंफर्म है, तो उसके लिए अब गाँव के अकॉर्डिंग देखें भैया, गाँव का तो सैलरी का अगर वहाँ पर देखें तो सैलरी कम होने का रीज़न ये है कि भैया वहाँ पर महंगाई भत्ता थोड़ा सा कम हो जाएगा, जैसे कि जो आपका रेंट मिलना है, है ना, अलाउंस वगैरह तो मिलना ही है ना, टी ए डी ए ये सारी चीज़ें, तो वो कहीं ना कहीं वहाँ पर कम होती हैं। लेकिन अगर आप यहीं पर सिटी पर पोस्टेड होते हैं तो ये सैलरी आपकी बढ़ी हुई नज़र आती है। तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। बाकी आप ओवरऑल बने रहिएगा हमारे साथ, अगर कोई भी अपडेट होता, होता है तो इसके बारे में बिल्कुल बताऊंगा, और बहुत जल्द जैसे जैसे अपडेट्स आते रहेंगे सारे के सारे मैं आपको बताता रहूंगा, ठीक है ना। तो तब तक ऐसा ही प्यार बना करके रखिएगा। सभी को जय हिंद।